हेलो बच्चों कैसे हो आप सब सब एकदम बढ़िया एकदम मज़े में मज़ा आ रहे ना चिंदी की जीने में कोई दिक्कत कोई परिशानी तो नहीं है विल्कुल खुश होनो सब ठीक है बच्चों तो वेलकम यू आल ऑन इंडिया लार्जेस लेर्णिंग प्लैटफॉर्म अन अकैडमी बच्चों अन अकैडमी की तरफ से यह वन स्टॉप सॉलीशन फोर कैमिस्ट्री ओन आवर चैनल कैमिस्ट्री 101 ठीक है आप सब को बहुत जोड़दार वेलकम कैमिस्ट्री 101 चैनल पर जहां पर बच्चों आपको मिलता है टॉप एजुकेटर बहुत शानदार क्वालिटी कंटेंड और साथ ही साथ बहुत ही शानदार लर्निंग एक्सपीरियंस तीनों चीजें बच्चों एक ही चैनल केमिस्ट्री 101 जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो बच्चों सरिफ टॉपिक बताएं क्वेशन प्रेक्टिस हम कराएंगे ठीक है तो फटा फट से क्वेशन बताएं बहुत सारे जैसा आप लोगों ने कहा था कैमिकल कानेटिक्स बच्चों कैमिकल कानेटिक्स आज से अभी से स्टार्ट हो रही है ठीक आज का जो लेक्चर है हम लोग प्रेक्टिस करने वाले हैं खूप सारे क्वेशन कैमिकल कानेटिक्स बच्चों आगे आगे धीरे धीरे करके और क्वेशन करेंगे ठीक है दो या तीन लेक्चर में हम लोग पूरा कैमिकल कानेटिक्स के कॉंसेप्स के साथ बच्चों कॉंसेप्स के साथ सारा का सारा नु तो आप लोग बनने के लिए तयार हो बच्चों हम तो आपको बिलकुल बनाने के लिए एकदम तयार बैठे हैं बस अब आप तयार हो जाओ जाओ बनने के लिए तीक है वेलकम यू ओल ऑन दे इंडिया लार्जस लर्निंग प्लैटफॉर्म अन अकैडमी गैट प्लस सब्सक्रिप्शन एक्सेस अनलिमिटेड लाइव और रिकॉर्डड़ कोर्स फ्रम इंडिया बस घर से मत निकलना जो भी काम है सारा काम करो मोबाइल फोन पर लेप्टॉप पर जो भी है तुमारे पाल लेकिन इतनी बुरी कंडिशन में घर से बाहर बिल्कुल नहीं निकलना बच्चों बिंग डॉक्टर मैं आप लोग का एडवाइस कर रहा हूं कि इस समय घर से बिल्कुल मत निकलना ठीक तो गाइस वेलकम यू ओल ऑल ऑन दे लेर्णिग आप को ठीक है आफ्टर डाउनलोड हो जाया अगर आपका प्ले स्टोर से या अगर आप आप आईफोन यूजर हो तो आईफोन स्टोर से डाउनलोड कर लो उसके बाद इंस्टॉल करो उसको कूर्स स्लेक्ट करो बच्चों नीट यूजी पीजी के बारे में आप में सोचना पहले UG क्लियर कर दो उसके बाद क्लिक करओ गेट सब्सक्रिप्शन पर, लिष्य मुझे चोड़ दो तुम लोग ध्यान दो बच्छो UG पर और उसके बाद साथ साथ बच्चों इनौगैनिक हमारी चली रही है ठीक और उसके साथ साथ हम लोगों ने और गैनिक क्यमिस्ट्री कहां चालू कर दी है अन अक्याडमी लर्निंग एप पे स्पेशल क्लास पर ठीक है बच्चों तो सब लोग कल सुबह आठ बजे मुझे मेरी क्लास में मिलो सर तो बच्चों थैंक यू फो गिविंग में 17 डेकेशन और अगर आप लोगों ने अच्छा मैं अगर अच्छा लग रहा हूं तो आप लोग और डेकेशन मुझे दे सकते हो फटा फट से लेकिन मुझे फॉलू करो और आओ हम लोग बहुत सारी स्पेशल क्लास में क्वे और साथ ही साथ बच्चों आप अपने डाउट्स को भी सॉल्व कर सकते हो ठीक है स्ट्रक्चर्ड पोर्स हैं वो इसी मैनर में बच्चों स्ट्रक्चर्ड हैं कि आपको जल्दी से जल्दी डॉक्टर बना दें ठीक है पूरी अन अकैडमी टीम यही विश करती है कि आप इसके साथ लाइफ टेस्ट और क्विजिस भी होते हैं जो कि आपको पूरा बताएंगे कि आपने कितना परफॉर्म किया कैसा परफॉर्म किया ठीक है इसके साथ बहुत शानदार फायदा अनलिमिटेड एक्सेज कोई भी लेक्चर आपका मिस नहीं होने वाला है अनकैडम लोग ही कैसे आप लोग ठीक है special classes तो free होती है लेकिन अगर आप plus subscription लेना चाहते हो तो उसके लिए आपको 12 months का 12 months का जो subscription है वो है 30,000 का लेकिन अगर आप मेरा code यूज करते हो बच्चे हो SHUB1 तो आप लोग को 10% off पड़ेगा और 27,000 का course होगा ठीक 24 months की अगर मैं बात करू तो वो होगा 32,400 only तो guys जल्दी से जल्दी subscription ले लो इतने सारे benefit आपको और कहीं नहीं मिलने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ an academy ही है जो आप लोगों को doctor बनाने के लिए एक दम बेताब बैठा हुआ है तीख है बच्चों तो आज हम लोग बात करने वाले हैं आप सबका favorite topic बहुत messages बहुत notifications आए तब जाके आज chemical kinetics बच्चों start कर रहे हैं हम लोग Today we are going to start up with chemical kinetics कोई doubt है बच्चों सब्सक्राइब करेंगे और कुछ concepts को एकदम पक्ये तरीके से समझ लेंगे ठीक है रटना कुछ भी नहीं है बच्चों रटना कुछ भी नहीं है मैं तुम लोग को guarantee मेरी है कि physical chemistry मैं revise करा दूँगा लब revise कह रहा हूँ जितना मैं पढ़ा रहा हूँ मतलब पूरा का पूरा याद करा दूँगा बस तुम लोगों को क्या करना है ध्यान से सुनना है ठीक है बच्चों तो the dream उससे पहले एक line जरू बोलना चाहूँगा the dream which you think too easy that's not too simple to be achieved जो आप खौप सजा रहे हो इससे में doctor बनने का ठीक है वह इतना असान नहीं है जितना हमें लगता है ठीक है बहुत कड़ी तपस्या है बच्चों तब जाके आप एक government medical seat निकाल पाते हो ठीक है तो जो भी अगर आप लोग इसससे में अपना time waste कर रहे हो या इधर उदर हो रह पर अभी भी मैं कहूंगा कि मौका है तुम्हारे पास मौका है दस्तूर भी है ठीक है ना भाई समय तो कभी किसी की साथ नहीं हुआ ना समय तुम्हारे साथ होगा ना कभी हालात तुम्हारे साथ होंगे ठीक है तुम्हारे पास बस आज है आज आज ही से लग जाओ ठीक ह है बच्चों तो चालू करते हैं आज हम लोग chemical kinetics सबसे पहले बच्चों हम लोग उसमें पढ़ने जा रहे हैं आज rate of reaction कि rate of reaction क्या होती है कैसे निकालेंगे सबसे पहले मैं बताता हूं rate of reaction होती क्या है बच्चों rate of reaction तो chemistry में rate का मतलब होता है speed rate का मतलब बच्चों होता है speed तो किस speed से आपकी reaction complete हो रही है ठीक है उसे आप क्या कह देते हो बच्चों rate of reaction हा या ना ठीक है बच्चों rate जो होता है rate speed क्या होता अच्छा सबसे पहले मुझे बताओ speed क्या होती है ds upon dt मतलब कितने समय में आपने कहां से कहां तक मुव हुए क्या ये displacement है बच्चों क्या ये बच्चों displacement है ठीक है तो कहां से आप कहां तक कितना move किये ये क्या होता है बच्चों speed in physics ठीक अब बात करते हैं chemistry में speed क्या होगी मतलब ये reaction for example ये reaction हो गई आपकी a b converts into c plus g ठीक है a b converts into c plus d ठीक है मतलब मतलब a कितनी देर में c और d में convert हो गया हाया ना ठीक है बिलकुल मतलब क्या लिख सकते हैं कि a जो है वो बच्चों कम हो रहा होगा ये जो है बच्चों वो क्या कम हो रहा होगा है ना तो क्या मैं लिख सकता हूं बच्चों rate of appearance ये rate of ठीक है अब आ जाओ बच्चों rate ठीक है आ जाओ बच्चों rate expression define करते हैं उसके बाद हम लोग आगे की बाते करेंगे सबसे पहले reaction क्या दी हुए है बच्चो 2a plus 3b gives c plus d या चलो 4c मान लेते हैं और और कुछ बताओ कोई number 2d मान लेते हैं चलो 5d मान लेते हैं हम लोग तो 70 तक पहुच गए ना ठीक है 4c plus 5d ठीक अब बच्चों देखो क्या हो रहा है सबसे पहले क्या यूटिलाइज हो रहा है तुम्हारा बिलकुल सर तो क्या लिख सकते है rate of disappearance of a rate of disappearance of a yes or no बच्चों एक सेकेंड ठीक है rate of disappearance of a क्या हो जाएगा क्या a final minus a initial हो जाएगा बच्चों upon time taken कितना step चलने में कितना time लगा ठीक है यह तो हो गई बच्चों एक अच्छे खासे time के लिए लेकिन अगर आप एक instant पे देखोगे तो क्या लिख दूँँ d a upon dt क्या minus का sign आएगा बच्चों क्यों सर क्यों कि बच्चों disappearance है disappearance में negative हो जाएगा हाई या ना ठीक है तो बच्चों यह क्या rate of disappearance of a ठीक अच्छा क्या अब मैं B के लिए define करूं तो क्या होगा सर कुछ नहीं date of disappearance of B होगा क्योंकि d b b क्या है बच्चों reactant reactant क्या होता है कुछ टाइम बाद गायब माइनस d b upon dt लिग दे बच्चों लिघ देजे सर लिख दिया आपने कहा है तो मिने लिख दिया ठीक है अब बच्चों rate of क्या c क्या हो रहा है क्या product है मतलब product का appearance होगा बिलकुल सर तो क्या लिख दे rate of appearance of c हा या ना बच्चो बिल्कुल ठीक क्या लिख दे plus dc upon dt ठीक अब same to same rate of appearance of d बच्चो क्या हो जाएगा plus d capital d d upon dt कोई doubt है यहां तक नो सर पक्का बच्चो ठीक अब बात करते हैं rate of reaction अगर यहां से अगर calculate करोगे तो कैसे करोगे मैं तुमनों को एक बहुत easy साथ तरीका बताने जा रहो बच्चो क्या करोगे minus d upon dt लिख दे सबसे पहले लिख दो सर अब एक काम करो जो psychometric coefficient है ना उसको लिख लो नीचे 2 ठीक है उसको कहा लिख लो नीचे is equal to अब बच्चों बताओ minus d by dt क्या हो जाएगा by 3 हाई या ना बच्चों बिल्कुल सर minus dc by dt क्या हो जाएगा 4 लेकिन यह क्या हो जाएगा plus क्यों क्योंकि rate of appearance of c की बात हो रही है ठीक है अब बात करते हैं d d upon dt क्या हो जाएगा 5 ठीक है बच्चों ठीक है समझ रहे हो ना यह क्या है तुम्हारी rate of reaction निकालने का तरीका एक से सब interlink होती है psychometry के वैसिस पर यह चीज़ तो हम लोग बतलब जब से physical chemistry start किये तब ही से सीख रहे है ठीक है ठीक आजाओ बच्चों पहले इसके कुछ question कर लिता है उसके बाद हम लोग चलेंगे rate of law of action ठीक है आजाओ बच्चों सबसे पहले क्या है question आजाओ देखते है ठीक है चाहे तो एक ही direction में कर लो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है एक ही direction कर लेता है if concentration of NO2 increases by 1.6 into 10 to the power minus 3 mole per liter ठीक है बच्चों ही mole है mole per liter कितने टाइम में 4 second में अच्छा आप एक बात बताओ हम लोगों को क्या बताना चाह रही है क्या dno2 upon dt है यह है क्या कर दें सर्फ final minus initial बिलकुल final minus initial initial हमें पता नहीं है तो zero मान लो time हमें पता है क्या कर दें सर्फ 1.6 into 10 to the power minus 3 upon 4 बच्चों यह किसकी value है dno2 upon dt की value है क्योंकि देख लो उसने क्या कहा है if concentration of no2 increases by मतलब rate of appearance बता रही है तुम्हें यह क्या बताना चाह रहा है बच्चों rate of appearance of no2 हाई या ना बच्चों ठीक ठीक है यह क्या हो गया हमारा काट दो यहां से 0.4 into 10 to the power minus 3 अब बच्चों देखो अब हमसे question में क्या क्या पूछ रहा है rate of disappearance of n205 क्या हो जाएगा 1 upon 2 d and 205 upon बच्चों dt बिल्कुल सर क्या इस minus पर लगेगा यहां पर बिल्कुल लगेगा यह क्या हो जाएगा देख लेते हैं 1 by 4 dno2 upon dt yes or no बच्चा dno2 की value क्या है 0.4 into 10 to the power minus 3 upon 4 टिक 2 को इदर ले जाओगे 2 को इदर ले आओ भी क्या हो जाएगा dn205 की value पूछा है upon dt टिक solve कर लो बच्चों 4 से 4 गया answer क्या आ गया 0.2 into 10 to the power minus 3 टिक है mole per liter per second sorry mole liter second टिक है एक ही में है mole liter टिक है liter और second एक ही में है बच्चों टिक आओ अगला question करें आज ओ आज ओ अगला question करते हैं है ऐसान chemical kinetics आज ओ बच्चों अब बोल रहा है rate of appearance of NO2 rate of appearance of NO2 यह तो हमें बताई दिया गया है अब बात कर लेते हैं rate of appearance of O2 D NO2 ठीक है D NO2 बच्चों DT यह क्या हो गया rate of appearance of NO2 किसके equal कर दें D O2 upon DT ठीक है लेकिन यहाँ पर 1 by 4 हो जाएगा यहाँ पर 1 ही रहेगा तो क्या हो जाएगा क्या answer 0.1 into 10 to the power minus 3 है बच्चों बिलकुल सर ठीक है तीन question हो गए हमारे अब बच्चा है rate of reaction rate of reaction बच्चों कैसे करते थे सर दी NO2 दिया है ओके D NO2 D T upon 4 यह क्या है बच्चों D NO2 का value क्या है अरे बोलो 1.6 into 10 to the power minus 3 upon 4 यह time हो गया बच्चों upon 4 answer क्या आ जाएगा 0.1 into 10 to the power minus 3 हाए आना बच्चों ठीक है हो जाएगे बिस यह क्यों question आ जाओ एक question और करते है NH4 sorry NH3 when reacts with 5 O2 gives 4 NO plus 6 H2O rate of appearance of NO is equal to 3.6 into 10 to the power minus M L into second ठीक है ठीक है अब क्या देखें NH3 का disappearance बोल रहा है बच्चों अब मैं तुम्हें और easily answer निकालने का तरीका सिखा रहा हूं easily answer निकालने का तरीका सिखा रहा हूं बच्चों द्यान से देखना अब इतनी देर हम लोग बार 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 DNH3 DNH3 थोड़ना लिखेंगे एक काम करो सीधे R लिख लो R of NH3 छलो NH3 लिख लेते हैं इसको किसे डिवाइट कर दें 4 से यहीं तुम्हें निकालना है ठीक है और इसको किसके एकुल रख दें R के NO के rate of appearance of NO के 3.6 into 10 to the power minus 3 upon क्या हो जाएगा बच्चों 4 upon 4 4 से 4 cancel answer क्या सेम हो गया 3.6 into 10 to the power minus का 3 ठीक बात करते हैं बच्चों rate of appearance of O2 लिख लेते हैं चलो DO2 upon DT लेकिन 3 तेज 5 1 into 5 1 upon 5 is equal to क्या हो जाएगा बुलो बच्चों 1 by 4 3.6 into 10 to the power minus 3 हो जाएगा बिलकुल हो जाएगा क्या कर दें चार यह 4 से 4 49 जा 3.6 मनला 0.9 लगा लिजे और फिर 5 से multiply कर दीजे तो क्या हो जाएगा बच्चों 4.5 into 10 to the power minus 3 ठीक है बच्चों बात कर लो बच्चों बात कर लो बच्चों rate of appearance of H2O 6 is equal to क्या हो जाएगा 3.6 into 10 to the power minus 3 upon 4 बिल्कुल 4 को इससे divide कर लो क्या आ गया 0.9 0.9 को 6 से multiply कर लो कितना आता है 54 मतलब 5.4 into 10 to the power minus 3 यह क्या हो गया बच्चों dH2O upon dt 3 हा या ना बच्चों ओक्ये सर not right all the problem rate of reaction क्या हो जाएगी बच्चों एक सिंपल से काम करो इसी को solve कर लो rate of reaction को कैसे करें अर जी बोल लो कैसे करें कुछ नहीं करना है सर 3.6 into 10 to the power minus 3 upon 4 कर दो आंसर आ जाएगा 0.9 into 10 to the power minus 3 ठीक है कोई डाउट है आ पे नो बच्चों ठीक करो अगला question A to gas gives B plus half C total pressure increases from 100 to 120 in 5 minutes ठीक है in 5 minutes find out the rate of disappearance of C2 ठीक है find out the rate of disappearance of C2 ठीक है अब मैं तुम लों को इसमें ध्यान से सुनना कैसे करें A to B plus C ठीक है बच्चों अब क्या कर दे सबसे पहले initially क्या है कुछ टाइम बात क्या हो जाएगा हंड्रेड माइनस P है ना हंड्रेड माइनस P और बच्चों यह क्या जितना यह टूटेगा उतना यह बनेगा पिल्कुल तो बच्चों B कितना हो गया P और यह C कितना हो जाएगा P by 2 ठीक हा या ना बच्चों बोलो हा या ना ठीक है इतना समझ में आ गया अब बच्चों एक काम करो इन चारों को एड्ड कर दो इन तीनों को एड्ड कर दो किसके क्वल हो जाएगा किसके एक्वल हो जाएगा सर 120 के 120 mm के एक्वल हो गया ओके सर no problem क्या प्लस से माइनस P cancel बिलकुल तो क्या बच्चों 100 को इदर ले हैं ले आओ क्या 20 mm हो जाएगा P की value क्या हो गई P upon 2 क्या हो जाएगा P is equal to 40 mm P equal to 40 mm अब देखो तुमसे पूछ क्या रहा है rate of disappearance of A2 ठीक है अब कैसे निकालते थे A final minus A initial हाया ना बच्चों A final minus A initial ठीक अब क्या कर दें upon T okay sir final कितना हो गया बच्चों क्या final देखो P कितना है 40 तो 100 minus P है final हमारा ठीक कितना हो जाएगा बच्चों 60 minus ठीक है हाँ 60 minus 100 upon T time कितना है बच्चों 5 minute value किसमे दी हुई है minute में ठीक है यहाँ पर भी mm पर minute ही है ठीक है अब बच्चों क्या कर दें 40 upon 5 क्या 8 answer आ गया लेकिन बच्चों देखो answer किसमें आया या minus में answer क्या आ रहा है minus 8 ठीक है बच्चों minus अभी कहा भाग गया rate of disappearance आ रहा है अगर तुमसे question में बोलता rate of O2 rate of A2 बच्चों option में देता है minus 8 तो answer क्या लगा क्या आते है minus 8 ठीक अब बहुत बच्चे कह रहे होंगे कि सर एक बात बताईए यहां 100 mm लिखा है यहां 120 mm लिखा है directly आपने क्यों नहीं कर दिया बच्चों यहां पर क्या दिया हुआ है total pressure यहां मुझे एक का pressure अगर वो बोलता ठीक है for example वो मान लेते हैं A का B का या C का pressure हमें देता था तब हम कर भी सकते थे है ना simple चीप बात है pressure is directly proportional to mole ठीक है अब बच्चो rate of disappearance या rate of appearance तब ना आएगी जब तुम्हें एक के बारे में पता हो हमें पता था total pressure हमें पता था total pressure तो बच्चों जब total pressure पता होता है तब हम कैसे आखिरकार ऐसे धोका कर दें उसके साथ ठीक है अजी ठीक है ठीक है बच्चों आ जाओ rate of reaction पर आ जाओ बच्चो rate of reaction पर यहां पर क्या होता है बच्चो rate of using the laws of mass action इसे आप लोग लोमा भी कहते हो क्या कहते हो जी लोमा याद आ रहे वो क्या कहते हो उसको है अगे प्रोटोगों से पढ़े हो गे लोहा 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 तीरी आकों का जदू आई में कोई disease करता था याद आ रहा है कि नहीं कोई बात पर क्या करूँ तो इसलिए किंए सब कुछ चुर् कैसे लिखते हैं rate of reaction सबसे पहले आज समझते हैं यह कभी भी तुम्हें rate of reaction लिखनी है R is directly proportional to product of reacting substance यहाँ पर कौन-कौन react कर रहा है क्या A और B react कर रहा है बच्चो product of reacting substance raised to the power of their psychometric coefficient दोनों में 1-1 है बच्चो इसलिए यहाँ पर भी क्या जाएगा 1-1 अगर मैं तुम लोग को एक example से समझाओं तो देखो यहाँ पर द्यान से देखो बच्चो क्या हो जाएगा A X A Y B gives C plus G ठीक है क्या हो जाएगा बच्चो rate of reaction is directly proportional to A की power X B की power Y अब क्या कर दें बच्चो वो लोग कुछ नहीं सर जब भी यह proportion हटता है तो constant का sign आता है इसे क्या कहते हैं बच्चो reaction constant ठीक है reaction constant इसके उपर बात करेंगे अभी थोड़ देर में इसे क्या थीक है इतना समझ में आगे बच्चो सौरी भी वाई नीचे नहीं ऊपर एक अब एक question है जो की तुम लोग करके दिखाओ ठीक है आजाओ बच्चो यहाला question जो है यह तुम लोग करके दिखाओ मुझे ठीक है क्या करें sir r is directly proportional to a का 2 b का 3 ठीक है यह क्या होगे आपका rate of reaction ठीक है ठीक है अब बच्चो एक चीज जो की तुम्हें सबसे ज़्यादा परिशान करती है हाई एक्जाम में पूछा हुआ question है मैं इसलिए बता रहा हूँ rate और rate constant में क्या difference होता है बस बच्चो सबसे पहला कि आर्ज करते हैं यह के से डिनोट करते हैं ठीक है दूसरा reference सुनना ध्यान से बच्चो rate constant सिफ temperature पर डिपेंड करेगा और यह बच्चों concentration पर भी करेगा concentration के ऊपर भी डिपेंड करेगा ठीक है इतना यहां तक किसी कोई डाउट पक्का ठीक है चले आगे ठीक अच्छा एक चीज रेट जो होता है बच्चो चलो ठीक है यह सब ठोड़ो ठीक है इतना समझ में आ गया बच्चो लेकिन law of mass action हमेशा applicable नहीं होता rate law of mass action is not applicable in all the cases ठीक आओ अब देखते हैं कुछ questions है easy से बहुत असान से question मनते है rate of reaction पर आओ देखते हैं अगले lecture हम बच्चों हम लोग discuss करने वाले हैं सारे orders first order, zero order, second order, pseudo first order ठीक है अब अब देखो इसी में हम लोग सब कुछ बात कर लेंगे half time सब कुछ half time कैसे graph plot होते हैं कैसे क्या होता है बहुत सारे धेर सारे questions के साथ हम लोग अगले lecture हैं बच्चों ये सब कुछ भी solve करेंगे ठीक है अभी आप लोग घ्यान दो यहां पर देखो बच्चों क्या हो रहा है सबसे पहले क्या लिख ले rate of reaction क्या लिख ले बच्चों rate of reaction rate of reaction क्या a upon b का whole square होगा ठीक है अब क्या कह रहा है अब अगर एक ही concentration बच्चों कितने से बढ़ गई two times कितनी बढ़ गई बढ़ गई किसी concentration एक ही concentration तो बच्चों आर तुम्हारा कितने times हो जाएगा बहुत सिंपल सा question ही है ठीक है सर सिंपल सी बात है आप खुद देख लो इसको r dash मान ले ओके तो बच्चों 2 को भाहर ले लो a b square को क्या same to same लिख सकते हैं बिलकुल क्या हो जाएगा यह 2r r dash is equal to 2r बच्चों ऐसे question को हम लोग क्या सोचते हैं अजी हलुआ है लेकिन जब एक्जाम में यह हलुए आते हैं न तो यह बिलकुल मतलब हम लोग को लगता है बहुत easy हो जाएंगे लेकिन होते नहीं है उस time पर अब तुम लोगों ने अगर देख लिया है समझ लिया है तो अब तुम लोगों से असानी से हो जाएगा अगला question यह रहा आप and B is decreased 1 by 3 times then what will happen to the rate of reaction क्या होगा हमारी rate of reaction पर फरक ठीक है आज ओ बच्छों देख लेते हैं if concentration of A increases 3 times सबसे पहले दे आर A का square B ठीक बच्छों अगला question देख लो आर A का square B अब देख लो सबसे पहले क्या कर रहे हैं हम लोग A में 3 times का multiply हो रहा है तो क्या 3 हो जाएगा का square B के साथ क्या हो रहा है 1 by 3 times लेकिन बच्छों B जो है आपका उसके उपर कोई power नहीं है तो यह क्या हो जाएगा 9A square क्या हो जाएगा बच्छों यह 9A square into 1 by 3 B क्या यह बच्छों cancel R is equal to 3 A square upon B हो गया बिल्कुल क्या A square B को यह R dash है बच्छों ठीक है क्या हम लोग A square B को क्या पुराना वारा R मान सकते हैं तो बच्छों क्या लिख सकते हैं इट विल इंक्रीस 3 times कितना इंक्रीस कर गया 3 times हा या ना हा या ना बच्छों ठीक है कोई डाउट है यहां पर पक्का अच्छा के के बारे में अगर पूछ लें तो सर के हमारा सेम होगा यहां पर ठीक है बच्छों के को कैलकुलेट करते हैं भी थोड़ देर में तब तक आओ पहले कुछ टाइप के और के questions में बात करते हैं बच्छों अब order और molecularity में क्या difference होता है order तो अब से पहले देख लो practically समझ लो की order तुम लोग किस टाइप के question में use करने वाले हो ठीक है बच्छों यह जो 2 है यह किसका order है यह order of a है यह जो 3 है यह क्या है बच्छों order of b ठीक बच्छों order of b ठीक अब doubt कहां आता है बच्छों उसमें अब इसमें doubt आता है जब पूरा order पूछ ले order of reaction क्या हो जाएगा 5 ठीक अब बात कर लो यहीं पर molecularity की भी यह तो हो गया order ठीक है अब बात कर लेते हैं बच्छों molecularity की किसकी बात करने जा रहे हैं हम लोग molecularity की सुलों बहुत असानी से हो जाएगा number of molecules number of molecules reacting to form the product बच्छों simple से है 2 ए तो ए के कितना molecule है सर 2 बी के कितने है सर 3 अब बहुत बच्छे कहेंगे कि सर molecularity is equal to order क्या molecularity is equal to order क्या होगा answer बच्छों होता है लेकिन not always not always not always not always ठीक है हमेशा नहीं होता ठीक है बहुत सारे क्यों की क्यों नहीं होता अब orders होता है बच्छों यह practically देखा जाता है order हम लोग यह जो ऐसे हम लोग rate of law of reaction order निकाल रहे ना यह हर जगह applicable नहीं है बहुत सारी reactions ऐसी होती है जो कि यह आला order follow नहीं करती है बच्छों ठीक है हम लोग आगे कल बात करेंगे कि कौन-कौन से rate of कौन-कौन से order हम पढ़ेंगे जैसे जैसे तो हम लोग बाते करेंगे वहाँ पर ठीक है यह order जो है यह जो है प्रेक्टिकल ठीक है ठीक है experimental factor order ठीक है और molecularity क्या है बच्छों ठीक है बच्छों एक सेकिंड मैं का call है ठीक है बच्छों ठीक है यहां पर उल्टा हो गया है मुझे लग रहा था कि शक हुआ था यह क्या हमारा order है और यह क्या हमारा molecularity ठीक है अब बच्छों देखो molecularity मतलब होता है total number of reacting species in an elementary reaction elementary reaction क्या होती है सबसे पहली बात sir elementary reaction is that reaction जहां पर जहां पर क्या होता है elementary reaction बच्छों sir elementary reaction is that kind of reaction in which no multiple step is present बच्छों यह जो होता है whole number होता है positive integer होता है यह हमारा fractional यह 0 नहीं हो सकता theoretical factor के उपर बेज़ जाए it does not depends upon the experimental condition बच्छों यह हमारा experimental fact fractional भी हो सकता है यह हमारा किसके उपर depend करता है क्या बताता है यह यह हमें बताएगा कि जैसे जैसे concentration change हो रही है वैसे वैसे rate of reaction पर भी फरक आएगा यह यह जो है experimental conditions पर भी depend करता है order है यह यह उल्टा लिख दिया मैंने ठीक है ignore ignore करो उसको ठीक बच्छों आजाओ इसके भी question practice कर लेते हैं कैसे होगा सबसे पहले find the order with respect to x and y x और y के terms में तुम्हें क्या बताना है यहाँ पर order ठीक है आज़ए यह पर आज़ए सबसे पहले एक काम करो सबसे पहले एक है करके करो टिक क्या से एक करके बच्छों देख लो y हमारा point one से point one move कर रहा है ठीक है देखो बच्छों y क्या बारा same है y की value क्या होगा बच्छो same ठीक है क्या बच्छों x की value हुई change लेकिन क्या हमारे rate पर फरक आया क्या हमारे rate पर फरक आया नो सर तो क्या कह सकते हैं बच्छों x की value कितनी होगी 0 x का rate कितना हो गया बच्छो 0 x का order कितना हो गया सर 0 लेकिन अगर आप reaction देखो अगर हम गलती से बच्छों reaction देख लें आपर तो क्या होगा x y अगर हम लोग reaction देखे बच्छों तो क्या होगा x plus y reaction के according तो हमें x में भी कुछ ना कुछ order दिख रहा है लेकिन अगर experimental देखा तो हमें कुछ मिला no sir तो x का order कैसा हो गया 0 it does not depend ठीक है rate constant में इसकी कोई जरूरत नहीं है अब देख लो y को किसको देख लो बच्छों y को ठीक है x का तो हमें पता पड़ गया कोई रोल नहीं है बात करते है y की y कितने से increase कर रहा है 0.1 to 0.2 ठीक और यहां पे कितना increase है 0.02 से 0.02 से क्या 0.08 का increase है यह सर क्या कर लें डिवाइड कर दो ठीक है यह बच्चो किसमें जा रहा है वन से टू में ठीक यह कितने में जा रहा है वन से टू में और यह कितने में जा रहा है सुरी 4 है ठीक है 1 2 4 ठीक क्या इतना difference है हाँ या ना बच्छो तो क्या कर दें क्या 4 2 का multiple होता है बिल्कुल सर क्या 2 का 2 का square होता है 4 बिल्कुल सर तो बच्छो देख लो जब 2 का हुआ change तो यहाँ पे कितने का change है 4 का तो क्या कर दें 4 को 2 से divide कर दो कितने का change आ जाएगा 2 का ठीक है बच्छो तो order of y क्या है 2 अगर मैं तुम लोगों से order of complete reaction पूछ लूँ तब 2 क्यों कि x का तो 0 है ठीक है आ जाओ बच्छो अब यहाँ पे बात कर ले इस order is 1 with respect to each a and b ठीक है हमें बताना क्या है यहाँ पर x बताना है और y निकालना है एक x की value निकालनी है और एक y की value निकालनी है order क्या है बच्छो 1 ठीक है order क्या है 1 1 सबसे पहले देख लो उपर वाली reaction में क्या हो रहा है आ जाओ बच्छो 0.1 अब 0.4 ठीक है क्या हो जाएगा 0.1 में 0.2 इंटू 0.05 है ना rate लिख दो जैसे हो रहा है ठीक है अब क्या लिख दें x इंटू 0.05 हा या ना बच्छो बिल्कुल शेर cancel ठीक 0.5 से 0.5 गया ठीक है x को इदर ले जाए x को इदर ले जाए यह सर 0.2 इंटू 4 हो जाएगा बिल्कुल answer क्या हो गया 0.8 x क्या आ गया बच्छो 0.8 ठीक है ठीक है कोई doubt है या आपे नो सर अब क्या करें बच्छो आजाओ देख लेते हैं 0.8 0.05 y x कितना है 0.4 0.4 by 0.8 हो जाएगा क्या कर दें 4 से यह गया 2 2 से 2 ठीक y इदर हो गया तो 4 इंटू 0.05 answer है पोर को मल्टिप्लाय कर लो 0.2 आ रहा है हाई या ना बच्छो ठीक है ठीक बच्छो आओ जाओ उस वाले question पर यहां पर हमें order बताना है विच रिलेटिटी टू ए बी एंड सी ठीक देख लो सबसे पहले सबसे पहले कुछ ऐसा चेंज देखो जो बाकियों में ना हो बच्छो क्या दिख रहा है क्या बी और सी में कोई चेंज है नो सर लेकिन बच्छो क्या ए में चेंज है बिलकुल कितने का चेंज है सर कहा जाये तो यह वन बाइट टू का चेंज है मतलब decrease हो रहा है 1 by 2 से देख लो बच्चों क्या यहां पर भी 1 by 2 से decrease हो रहा है 2.08 था 1.04 हो गया तो एक order क्या हो गया वन ठीक है बात कर लो बच्चों अब बात कर लो भी कि या सी की पहले कुछ भी निकाल लेते हैं ठीक है आज ओ पहले बात कर लेते हैं बी ठीक तो ए और से को constant रख दो क्या जीरो पॉइंट zero two से यह आला 0.02 constant है बिल्कुल सर बच्चों देख लो अब क्या यह भी 0.02 से यह भी constant है बिलकुल सर, क्या हो रहा है, 0.2 से 0.4 तक का increase हो रहा है, कितने से increase कर रहा है, 2 से, बचो यहां पर देख लो, कितने से increase हो रहा है, 4.16 और 2.08 कितने का increase है, 2 का, ठीक है बचो, तो क्या दोनों में कह सकते हैं, दोनों में same numbers increase हो रहा है, order of reaction क्या हो जाएगा, 1, हा या ना, अजी बोलो, कोई doubt है यहां पर, बात कर लेते हैं, बचो, C की, क्या order होने वाला है, C का, एक order क्या है, बचो, 0.02, इसको माल लेते है, X, मलब यह तुम पता पढ़ गया है, 1, B का क्या है बचो, 0.02, यह भी हमें पता पढ़ गया है, 1, अब बचो, 0.04, यह क्या हो गया, X, 8.32 हमें पता है, लेकिन बचो, क्या हम यह एक वेट कर सकते हैं, नो सर क्यों, क्यों क्यों क्ये की value नहीं पता है, किसकी value नहीं पता है, अब क्या करेँ, अरे जी अब क्या कर लें, क्या करोगे सर, answer निकालो, क्यासे अंसर निकाले क्यासे निकाले यह एई कैसे अनुद्ब अन्सर निकालोगे कैसा ओर दरीका सोच सोच वीगा सोचलो क्या सोच क्या सोच्छें देख लो बच्छों पहले वाले और दूसरे वाले में क्या सब कुछ सेम हैं पहले और चौत सेम क्या दबनों सेम 도 celebrates हो रहा है 2,2,2,0,4 ऑफना है है या ना थो कितने कि अंक्रीजouse 2 का लेकिन यहां पर कितने इंक्रीक है 4 का ठीक है डिवाइड कर लो तो क्या हो जाएगा क्या 2 को 4 से डिवाइड कर दें विल्कुल सर क्या आ गया 2 मतलब 4 किसका multiple है 2 by 2 का ठीक है और यहां क्या है 2 तो क्या हो जाएगा 2 ठीक ठीक तो बच्चो C का क्या आ गया 4 ठीक order of complete मतलब 1 प्लस 1 प्लस 2 4 बच्चो अब एक बात सुन लेना कभी भी यह चीज लगाओ गया जिन्दा जब तक A की value न निकाल पाओ तब तक नहीं ठीक है यह चीज बहुत बच्चे अकसर यही करते हैं इसके बात सीधे यह ढूंते है क्याते हैं A और B की value पता पढ़ गई अब C ही तो निकालना है निकाल लेते हैं लेकिन बच्चों ऐसे C का answer नहीं आएगा ठीक है तो बच्चों questions आज के लिए इतने ही thank you guys for watching this video hope आप सबको मजा आया होगा hope आपको वीडियो पसंद आया होगा बच्चों ठीक है तो thank you guys for watching this video thank you guys for watching this video do not forget to subscribe our channel and press the bell icon use my code SHUB1 and get extra 10% discount and get extra 10% discount आप लोग जितना प्यार biology 101 को कर रहे हो उतना ही प्यार chemistry 101 को भी करो thank you guys for watching this video ठीक है बाई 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 बाई